क्या कह रहा है, छः सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए, केंद्र से दस सेंटीमीटर दूर स्थित एक बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा युग्म खींचिए, मतलब रचना कीजिए और उनकी लंबाइयाँ मापिए। तो ये जब युग्म कह दिया तो युग्म का मतलब होता है जोड़ा, पेयर, तो मीन्स हमें दो स्पर्श रेखा खींचना है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, छः सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींच लेंगे। तो ठीक है, छः सेंटीमीटर नापिए, तो एक से छः नहीं लेते, ज़ीरो से छः लेंगे तब ये छः सेंटीमीटर का होगा। ठीक है, <clears throat> तो छः सेंटीमीटर त्रिज्या का एक पहले आप वृत्त खींच लीजिए, हो गया, छः सेंटीमीटर त्रिज्या का ये एक वृत्त हो गया। फिर कह रहा है केंद्र से दस सेंटीमीटर की दूरी पर, तो केंद्र से दस सेंटीमीटर की दूरी पर, तो ठीक है, केंद्र पर आप दस को रख लीजिए, केंद्र पर दस को रख लीजिए और ज़ीरो से ज़ीरो से दस सेंटीमीटर का एक रेखाखंड ड्रॉ कर लीजिए, केंद्र से यहाँ तक दस सेंटीमीटर हो गया। ठीक है, यहाँ नाम दे दीजिए बिंदु पी और ये केंद्र ओ। अब स्पर्श रेखा युग्म खींचना है, जोड़ा, तो सिंपल ओपी को क्या कीजिए आप दो बराबर भाग में बांट दीजिए। दो बराबर भाग में बांटने का तरीका क्या है कि आप आधा से बड़ा लीजिए, एक चाप ऊपर और एक चाप नीचे, वही सेम चाप, बिन बड़ा छोटा नहीं कर सकते आप, वही सेम चाप बिंदु पी पर रखकर एक बार ऊपर काटिए, एक बार नीचे काटिए, दोनों बिंदु को आप मिला दीजिए, कटान बिंदु को। तो चलिए ठीक है, मिला देते हैं, इस दोनों कटान बिंदु को हम मिला देते हैं, मिला दिए। अब क्या करना है हमें, ये जो कटान बिंदु को जब मिलाए तो यहाँ एक, एक और कटान बिंदु आया, जिसे आप केंद्र मानकर क्या करेंगे, आप एक वृत्त ड्रॉ कर लेंगे। इस केंद्र से बिंदु पी को भी मिलाएंगे और बिंदु ओ को भी मिलाएंगे, तो जाहिर सी बात है दोनों मिल जाएगा। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, एक वृत्त आप खींच लीजिए। ठीक है, जब ये वृत्त खींचे ना तो आप देखेंगे ये वाला वृत्त पिछले वृत्त को दो बिंदु पे काट रहा है, एक यहाँ और ये एक यहाँ। तो ये दोनों क्या मालूम हो गया हमें, स्पर्श बिंदु। क्या मालूम हो गया, स्पर्श बिंदु। ठीक है, तो इस स्पर्श बिंदु को इस बाह्य बिंदु से मिलाकर आप खींच दीजिए। फिर इस स्पर्श बिंदु को, स्पर्श बिंदु को बाह्य बिंदु पी से मिलाकर खींच दीजिए। तो ये दो स्पर्श रेखा खींचा गया, पी ए और पी बी। ठीक है, अब सवाल में कह रहा है कि इसको मापिए भी स्पर्श रेखा को, तो ऐसा कीजिए आप ओ से ए को मिला दीजिए, तो ये बड़े वृत्त की त्रिज्या हो गई छः सेंटीमीटर। ठीक है, अब ये स्पर्श रेखा की लंबाई सवाल कर रहा है मापिए, तो ठीक है मापते हैं कितना आता है, देख लीजिए आप। <clears throat> कितना रहा है? आठ। कितना रहा है? जीरो से लेकर आठ। तो आप यहाँ लिख भी दीजिए ए पी बराबर पी बी, क्योंकि वृत्त के बाह्य बिंदु से दोनों खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई समान होती है और दोनों की लंबाई कितनी है? आठ सेंटीमीटर। ओके, चलिए ठीक है।